हेलो दोस्तों, भारत में एक और नए एयरपोर्ट की शुरुआत होने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कुशीनगर एयरपोर्ट को लेकर। यदि आपको नहीं पता कि ये कुशीनगर एयरपोर्ट क्या है और ये एयरपोर्ट इतना महत्वपूर्ण क्यों है और यहाँ से इंटरनेशनल फ्लाइटें क्यों चालू हो रही है, तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल सके। आपको बता दें कि कुशीनगर एयरपोर्ट के नाम से उत्तर प्रदेश में एक नया एयरपोर्ट शुरू होने जा रहा है। इसके साथ साथ आपको ये भी बताना चाहेंगे कि कुशीनगर जो है वो बुद्धिस्ट लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण स्थानों में से एक माना जाता है और ये भी माना जाता है कि भगवान बुद्ध ने कुशीनगर में ही अपना आखिरी समय व्यतीत किया था। इसी कारण से कुशीनगर है वो बौद्ध धर्म के लिए काफ़ी महत्वता रखती है। तो यदि इस एयरपोर्ट से इंटरनेशनल फ्लाइटें चालू होती है तो दुनिया भर में जितने भी बौद्ध धर्म के लोग हैं वो यहाँ पर आसानी से ट्रैवल कर सकेंगे। और इसके साथ साथ आपको ये भी बता दें कि इस एयरपोर्ट की मांग काफ़ी लंबे समय से चल रही थी कि श्रीलंका से, जापान से, चाइना से इस और इसके अलावा भी दुनिया के कई सारे देशों में जहां पर बौद्ध धर्म के लोग रहते हैं उन सभी देशों से लोग इस एयरपोर्ट पर आ सकें। यही एक बड़ा कारण है कि इस जगह से इंटरनेशनल फ्लाइटों को डेवलप किया गया है। और अब यहाँ पर इस एयरपोर्ट को लेकर ये लेटेस्ट खबर आ रही है कि 20 अक्टूबर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस एयरपोर्ट को Inaugurate करेंगे और इस एयरपोर्ट से पहली फ्लाइट Srilanka के लिए ऑपरेट होगी, जहां, जहां पर Srilanka के प्रेसिडेंट इस एयरपोर्ट पर विजिट करेंगे। आपको बता दें कि 20 अक्टूबर से कुशीनगर एयरपोर्ट से जो फ्लाइटें ऑपरेट होगी, इसको मिलाकर कुशीनगर एयरपोर्ट से तीन इंटरनेशनल फ्लाइटें चालू हो जाएंगी। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको इस एयरपोर्ट के बारे में जानकारी पता लग गई होगी कि कुशीनगर एयरपोर्ट इतना क्यों फेमस है। तो यदि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और ऐसी और लेटेस्ट खबरों को यदि आप जानना चाहते हैं तो चैनल को जरूर फॉलो करके रखें।